हेलो फ्रेंड्स, इसके पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने बातचीत शुरू करी थी बिल्स के बारे में। हम लोगों ने ये देखा था कि बिल्स की डेफिनेशन क्या होती है, Legislative Procedure वगैरह क्या होता है parliament का, बिल्स की कैटेगरी क्या होती हैं, किन किन तरीकों से बिल्स को क्लासीफाई किया जाता है या उसका कैटेगराइजेशन होता है। एंड then फिर हम लोगों ने ऑर्डिनरी बिल को पास करने की जो पूरी प्रोसीजर होती है उस प्रोसीजर के बारे में हम लोगों ने बातचीत करी थी। आज के लेक्चर में हम लोग money bill and financial bills के बारे में बातचीत करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है मनी बिल। बहुत सारे सवाल यहाँ से पूछे जाते रहे हैं, पूछे जा जाएंगे और जितने भी आने वाले एग्जामिनेशंस हैं, आप you can take it from me that आपको मनी बिल से कुछ ना कुछ देखने के लिए मिलेगा ही मिलेगा। पॉलिटी के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक माना जाता है, UPSC का क्या के काफ़ी फेवरेट टॉपिक्स में से एक है। तो मनी बिल में से क्वेश्चंस वगैरह आते हैं। सो I request कि आप इसको अच्छे से पढ़ें, कोई डाउट्स वगैरह आते हैं then ask, I will be happy to answer them, but study it seriously. It's an extremely important topic and uh, dead sure है कि either in N D A or in C D S or in C A P F something is going to be asked from money bill. So it's a very important topic. So shall we here we begin. Money bill का मतलब क्या होता है? कॉन्स्टिट्यूशन ने मनी बिल को बड़े टेक्निकल सेंस में डिफाइन किया है। कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा हुआ है कि कॉन्स्टिट्यूशन uh, में uh, उन्होंने मनी बिल की जो डेफिनेशन है उसे आर्टिकल एक सौ दस में डील किया है। आर्टिकल एक सौ दस जो है आपका कॉन्स्टिट्यूशन का, वो मनी बिल की डेफिनेशन के साथ में डील करता है। तो मनी बिल की डेफिनेशन आपको संविधान में या कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ पे देखने के लिए मिलती है? आर्टिकल एक सौ दस में आपको इसकी डेफिनेशन देखने के लिए मिलती है। और उसमें लिखा हुआ है कि अगर कोई बिल आप लेकर आते हैं जिसमें सिर्फ वही प्रोविजंस हैं जो आर्टिकल एक सौ दस में मेंशन है, तभी आप उस बिल को एक मनी बिल बोलोगे, अन्यथा आप उस बिल को मनी बिल नहीं बोल सकते। तो मनी बिल का मतलब क्या है? मनी बिल को संविधान ने डिफाइन किया है कि भाई आर्टिकल एक सौ दस में जो डेफिनेशन लिखी है उसके अकॉर्डिंग जो बिल होगा वो एक मनी बिल होगा। एंड आर्टिकल एक सौ दस में जो प्रावधान वगैरह किए गए हैं, अगर आपके बिल में सिर्फ वही, सिर्फ और सिर्फ वही प्रावधान अगर हैं, उसके अलावा अगर कोई और चीज नहीं है, तभी हम लोग उस बिल को एक मनी बिल मानेंगे, अन्यथा उस बिल को मनी बिल नहीं माना जाएगा। अब उसमें प्रावधान क्या क्या है उसके बारे में थोड़ा सा हम लोग बातचीत करते हैं। आर्टिकल एक सौ दस में टैक्स से रिलेटेड प्रावधान या टैक्स से रिलेटेड प्रोविजंस वगैरह किए गए हैं। अगर आपने टैक्स इंपोज करना है या टैक्स एबॉलिश करना है या किसी चीज के ऊपर टैक्स को रेमिट करना है, बढ़ाना है, घटाना है, तो उससे रिलेटेड जो भी बातें हैं वो आर्टिकल एक सौ दस में डील की गई हैं। इसी तरह सेंट्रल गवर्नमेंट जो बोरोइंग वगैरह करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट अपने अपने लिए जो भी प्रोजेक्ट्स हैं या खर्चे वगैरह हैं उसके लिए जो लोन्स वगैरह लेती है, चाहे वो इंडिया में लोन्स ले रही हो चाहे इंडिया के बाहर लोन्स ले रही हो, वर्ल्ड बैंक से ले रही हो, I am F वगैरह से ले रही हो, तो कितना बोरोइंग कर करना है, किस तरह से करना है, उस सारी चीज को रेगुलेट अगर करना है तो उससे रिलेटेड प्रोविजंस भी आपको एक सौ दस में देखने के लिए मिलते हैं। इसी तरह हमारा एक फंड होता है जिसे बोला जाता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। उसके लिए मैंने शॉर्ट में यहाँ पर सी एफ आई लिखा हुआ है। कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया एक तरीके से आप जो सरकारी खजाना बोलते हैं उसको कह सकते हैं।
भारत सरकार के जितने भी खर्चे वगैरह होते हैं मैक्सिमम वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से किए जाते हैं। तो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया की कस्टडी से रिलेटेड अगर कोई प्रावधान वगैरह आता है कि भाई इसको कौन संभालेगा या इसको किस तरह से हैंडल करना है, किस तरह से कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया को चलाया जाएगा, तो ये सारी चीजें भी आर्टिकल एक सौ दस में मेंशन्ड है। इसी तरह से और भी काफी सारे प्रावधान वगैरह हैं, बट मोर और लेस ये जो है वो मेजर आपके प्रावधान हैं। अब अगर इनमें से कोई एक बात या एक से ज्यादा बातें अगर आपके किसी बिल में है, सिर्फ यही बातें जो आर्टिकल एक सौ दस में लिखी हैं, इसमें से कोई एक चीज, दो चीज, तीन चीज या सारे के सारे प्रावधान अगर किसी बिल में है, सिर्फ अगर यही प्रावधान है, इसके अलावा कोई और चीज नहीं है, तो फिर उसको हम लोग मनी बिल बोलते हैं, अन्यथा उसको मनी बिल नहीं कहा जाता। अगर इनमें से कोई एक चीज है मगर इसके अलावा कोई ऐसी चीज भी मेंशन की गई है जो आर्टिकल एक सौ दस में नहीं आती, तब फिर वो मनी बिल नहीं कहलाता। तो मनी बिल का मतलब क्या है? मनी बिल का मतलब एक ऐसा बिल है जिसमें सिर्फ और सिर्फ वही प्रावधान हो सकते हैं जिनको आर्टिकल एक सौ दस में मेंशन किया गया है। वो सारे के सारे प्रावधान हो या उनमें से कुछ प्रावधान हो या फिर उनमें से कुछ आपकी चीजें मेंशन्ड हो उसमें, मगर अगर उनके अलावा कोई और चीज मेंशन की गई है तो फिर वो मनी बिल नहीं कहलाता। और अगर सिर्फ वो चीजें उसमें मेंशन की गई हैं जो आर्टिकल एक सौ दस में लिखी हुई हैं तो फिर उसको मनी बिल कहा जाता है। तो यहाँ से दो से तीन सवाल अपने बनते हैं। पहला तो ये कि मनी बिल के बारे में आपको कौन से आर्टिकल में मेंशन किया गया है, आर्टिकल एक सौ दस में मेंशन किया गया है। एंड इसके बाद ये बन सकता है कि किस बिल किसी बिल को आप मनी बिल कब बोलोगे, तो उसका जवाब क्या हो जाएगा, किसी बिल को हम लोग मनी बिल तब बोलेंगे जब उसमें सिर्फ और सिर्फ वही प्रावधान मेंशन्ड हो जो आर्टिकल एक सौ दस में लिखे गए हैं। अगर आर्टिकल एक सौ दस में मेंशन प्रावधानों के अलावा कोई और चीज उसमें है, आर्टिकल एक सौ दस से रिलेटेड लेट से एक आध चीज उसमें डाल भी दी, मगर इसके अलावा अगर कोई ऐसी चीज की या कोई ऐसा प्रावधान किया गया है जो एक सौ दस में नहीं है, तब भी उस बिल को मनी बिल नहीं कहा जाएगा। तो अब हम अभी अभी तक हम लोगों ने बात करी मनी बिल क्या होता है और इससे रिलेटेड प्रावधान वगैरह या प्रोविजंस वगैरह संविधान के कौन से आर्टिकल में आपको देखने के लिए मिलते हैं। अब let's say, क्योंकि ये काफी टेक्निकल बातचीत हो रही है, ये सारी जो बातचीत है जो अभी तक हमने करी है इसमें काफी सारी टेक्निकलिटीज वगैरह हैं, तो इसके कारण कई बार बहुत कंफ्यूजन क्रिएट होता है कि अगर कोई बिल आया है तो वो मनी बिल की कैटेगरी में होगा या नहीं होगा एंड ऑल that. तो अगर कभी किसी बिल को लेके कोई सवाल आता है, कोई बिल अगर आपने parliament में इंट्रोड्यूस किया और उसको लेके और उसको आपने ये बोल के इंट्रोड्यूस किया कि ये मनी बिल है, तो अगर उसको लेके कोई क्वेश्चन वगैरह उठता है कि वो बिल जो है वो मनी बिल है या नहीं है, या फिर अगर कोई बिल है जिसको लाना है, इंट्रोड्यूस किया जाना है, अगर इस तरीके के बिल्स को लेके कोई सवाल उठता है कि whether this bill is a money bill और नॉट, तो फिर उस केस में होता यह है कि फैसला लेने का जो पावर है वो loksabha के स्पीकर के पास में है। ये सवाल अगर उठता है कि कोई बिल एक मनी बिल है या नहीं है, तो फिर उस केस में अगर इस तरीके की कोई का कोई कंफ्यूजन हो रहा है तो फिर उस केस में जो फैसला लेने का पावर है या अधिकार है वो loksabha के स्पीकर का है। और loksabha के स्पीकर ने जो फैसला ले लिया इस रिगार्ड में वो फाइनल माना जाता है। अगर उन्होंने बोल दिया कि ये मनी बिल है तो फिर अब जितने भी आपके डिस्कशंस वगैरह हो रहे थे उन सब पे विराम लग जाएगा and you will have you have to accept that the bill is a money bill. और अगर उन्होंने कह दिया कि ये बिल मनी बिल नहीं है तो फिर सारे डिस्कशन पे विराम लग जाएगा एंड फिर आप चाहे कुछ कहें आप उसे मनी बिल नहीं कह सकते। तो अगर कभी कोई सवाल उठता है कि कोई बिल जो है वो एक मनी बिल है या नहीं है, तो इस रिगार्ड में जो फैसला लेने का पावर होता है वो loksabha के स्पीकर का होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा, loksabha के स्पीकर का होता है एंड इनका फैसला इस रिगार्ड में फाइनल होता है। एक बार इन्होंने जो इन्होंने जो फैसला ले लिया ले लिया। अगर एक बार इन्होंने कह दिया कि वो मनी बिल है तो डिबेट नहीं हो सकती उसके ऊपर, और अगर एक बार उन्होंने ये कह दिया कि बिल जो है वो मनी बिल नहीं है तो भी फिर उसके ऊपर कोई डिबेट या डिस्कशन नहीं हो सकता है। अब ये एक बार इन्होंने फैसला ले लिया कि ये मनी बिल है तो फिर इसको आप ना तो किसी कोर्ट ऑफ लॉ में चैलेंज कर सकते हो, मतलब ना तो आप इसको फिर लॉ इसके अगेंस्ट में आप कोर्ट जा सकते हो, ना parliament के किसी हाउस में इसके ऊपर सवाल उठाया जा सकता है कि स्पीकर ने फैसला सही किया है या गलत किया है या उन्होंने कैसे किया है एंड ऑल that, इसके ऊपर कोई बातचीत नहीं हो सकती। In fact president of India भी स्पीकर से ये नहीं पूछ सकता कि आपने इसको मनी बिल बोला है तो क्यों बोला है और आपने इसको मनी बिल नहीं बोला है तो क्यों नहीं बोला है। तो यहां से हमको एक बात समझ में आती है कि मनी बिल को लेके अगर कोई कंफ्यूजन होता है तो उस केस में, उस रिगार्ड्स में स्पीकर को जो है ओवरवेलमिंग पावर दिया गया है। तो जब भी कभी कोई डिसीजन, अगर कोई बिल आना है या आया है और उसको लेके संशय की स्थिति बन रही है कि वो मनी बिल है या नहीं है, या फिर वो मनी बिल की डेफिनेशन सेटिस्फाई करता है या नहीं, या फिर मनी बिल की कैटेगरी में आता है या नहीं, तो उस केस में फैसला कौन लेगा? स्पीकर लेगा, और उनका फैसला फाइनल है। ना किसी कोर्ट में चैलेंज हो सकता है, ना parliament के किसी हाउस में सवाल उठाया जा सकता है उसके ऊपर, और ना प्रेसिडेंट उनसे सवाल पूछ सकते हैं कि अगर आपने इसको मनी बिल बोला है तो क्यों बोला है। इसके ऊपर सवाल या क्वेश्चंस वगैरह आ चुके हैं, आगे भी आएंगे, तो ये फैक्ट आपने को अच्छे से याद रखना है। अब हम लोग बातचीत करेंगे मनी बिल के पासिंग की जो प्रोसीजर है उसके बारे में, कि मनी बिल को कैसे पास किया जाता है और एक्ट वगैरह बनाया जाता है, उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा डिस्कशन वगैरह करेंगे। तो इसका जो प्रोसीजर है वो बड़ा स्पेशल प्रोसीजर है। कॉन्स्टिट्यूशन ने एक सेपरेट प्रोसीजर रखा है मनी बिल के पासिंग के लिए, उसके बारे में अपने को बात करनी है। पहला जो चीज़ इसमें होता है वो यह है, पहली जो चीज़ इसमें होती है वो यह है कि एक मनी बिल को सिर्फ loksabha में इंट्रोड्यूस किया जा सकता है, rajyasabha में इंट्रोड्यूस नहीं किया जा सकता। तो पहली बात तो अपने को याद रखनी है कि ये सिर्फ loksabha में इंट्रोड्यूस हो सकता है, rajyasabha में इंट्रोड्यूस नहीं हो सकता। और loksabha में भी इंट्रोड्यूस करने के पहले आपको प्रेसिडेंट से प्रायर परमिशन लेना पड़ेगी, यानी कि प्रेसिडेंट को आपको जाके बताना पड़ेगा कि भाई हम जो है ये मनी बिल लाना चाहते हैं और हमें आपकी परमिशन चाहिए। जब प्रेसिडेंट आपको परमिशन देंगे कि ठीक है आपके पास में मेरी इजाज़त है कि आप मनी बिल ला सकते हैं, उसके बाद ही एक मनी बिल जो है वो loksabha में ही पेश होता है, rajyasabha में पेश नहीं होता।
और हर मनी बिल जो है उसको ये माना जाता है कि वो एक गवर्नमेंट बिल है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, हर जो मनी बिल है वो माना जाता है कि वो एक गवर्नमेंट बिल है। एंड हमने जैसे कि पास्ट लेक्चर में बात की थी कि गवर्नमेंट बिल जो होता है उसको भारत सरकार का कोई मिनिस्टर ही प्रेजेंट कर सकता है, इसलिए हर मनी बिल जो है उसको कोई मिनिस्टर ही इंट्रोड्यूस कर सकता है loksabha में, कोई और प्राइवेट मेंबर जो है इस बिल को नहीं लेकर आ सकता। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना होगा कि हर मनी बिल जो है उसको एक सरकारी बिल या फिर एक गवर्नमेंट बिल माना जाता है, और इसलिए एक मनी बिल जो है सिर्फ एक मिनिस्टर इंट्रोड्यूस कर सकता है, कोई दूसरा प्राइवेट मेंबर इंट्रोड्यूस नहीं कर सकता। अब एक बार जब मनी बिल पास हो जाता है loksabha से, तो loksabha से पास होकर फिर मनी बिल जाता है rajyasabha में। rajyasabha के पास में बहुत लिमिटेड पावर्स मनी बिल के रिस्पेक्ट में होते हैं। rajyasabha जो है इसके पास में बहुत लिमिटेड पावर्स मनी बिल के रिस्पेक्ट में होते हैं। ना तो वो मनी बिल को अमेंड कर सकते हैं, ना वो उसको रिजेक्ट कर सकते हैं। हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में देखा था कि एक ऑर्डिनरी बिल को तो rajyasabha रिजेक्ट भी कर सकती है, इसको अमेंड भी कर सकती है, मगर यहां पर हम लोग ये देख रहे हैं कि मनी बिल को ना तो rajyasabha अमेंड कर सकती है ना उसको रिजेक्ट कर सकती है। वो सिर्फ उसके बारे में अपने रिकमेंडेशंस दे सकते हैं, यानी कि वो ये बोल सकते हैं कि हमें ऐसा लगता है कि इसमें ऐसा ऐसा होना चाहिए, इनको रिकमेंडेशंस बोला जाता है। वो अथॉरिटेटिवली ये नहीं बोल सकते कि आपने ये करना ही करना पड़ेगा, वो सिर्फ ये कह सकते हैं कि हमें ऐसा लगता है कि ऐसी चीजें होनी चाहिए, आप इस पर विचार करिए। ये कहलाते हैं रिकमेंडेशंस। और मनी बिल को चौदह दिनों के अंदर, याद रखिएगा, मनी बिल को चौदह दिनों के अंदर आप लोग rajyasabha से पास होना ही होता है। अगर मनी बिल चौदह दिनों में पास नहीं होता है तो फिर क्या होगा, और अगर इन्होंने रिकमेंडेशंस वगैरह जो दिए हैं नहीं अगर माने loksabha ने तो क्या होगा, उसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। मगर यहां तक की डिस्कशन में अपने को एक बात क्लियर समझ में आ गई कि rajyasabha के पास में मनी बिल के रिस्पेक्ट में बड़े कम पावर्स हैं या लिमिटेड पावर्स हैं। ऑर्डिनरी बिल के केस में देखा जाए तो rajyasabha और loksabha के पावर बराबर हैं या ऑलमोस्ट बराबर है, मगर यहां पर हम लोग ये देखते हैं कि rajyasabha के पास में लोक मनी बिल के के रिस्पेक्ट में loksabha के कंपैरिजन में कम पावर होता है। ना वो बिल को अमेंड कर सकते, मनी बिल को अमेंड कर सकते हैं, ना उसको रिजेक्ट कर सकते हैं, सिर्फ उसके बारे में रिकमेंडेशंस दे सकते हैं और उनको ये बिल चौदह दिनों के अंदर अंदर पास करना होता है। अब अगर rajyasabha ने जो रिकमेंडेशंस वगैरह दिए हैं, loksabha ने अगर उन रिकमेंडेशंस को एक्सेप्ट कर लिया, अगर loksabha ने उन रिकमेंडेशंस को मान लिया, तब यह माना जाता है कि parliament के दोनों हाउसों ने उस बिल को मॉडिफाइड फॉर्म में पास कर दिया है। अगर rajyasabha ने जो रिकमेंडेशंस वगैरह दिए थे loksabha ने उनको मानने से मना कर दिया, तो फिर यह माना जाता है कि parliament के दोनों हाउसों ने उस बिल को उसके ओरिजिनल फॉर्म में पास कर दिया। अब यहां पे देखिए कि यहीं से हमको समझ में आता है कि कितनी ज्यादा पावर loksabha के पास में मनी बिल के रिस्पेक्ट में है, कि rajyasabha ने कुछ रिकमेंडेशंस दिए कि भाई हम चाहते हैं ऐसा ऐसा अब इस बिल में कर लें, अमेंडमेंट और रिजेक्ट तो उसे कर नहीं सकते।
रिकमेंडेशंस वगैरह देकर चौदह दिनों में पास करके इस बिल को loksabha के पास लौटाया। loksabha ने बोला कि ठीक है, आपने जो रिकमेंडेशंस दिए हैं वो हमको मान, मन, मंजूर है, हमको मान्य है। तो उस केस में क्या माना जा रहा है, parliament के दोनों हाउसों ने उस बिल को मॉडिफाइड फॉर्म में पास कर दिया। अब इसी की जगह पर इन्होंने जो रिकमेंडेशंस दिए हैं, loksabha ने अगर ये बोला कि हमें आपके रिकमेंडेशंस मान्य नहीं है, हमें आपके रिकमेंडेशन स्वीकार्य नहीं है, तो उस केस में फिर ये माना जाएगा कि parliament के दोनों हाउसों ने बिल को ओरिजिनल फॉर्म में पास कर दिया। इसके अलावा अगर rajyasabha ने बिल को पेंडिंग रखा और चौदह दिनों तक लटका के रखा, तो जैसे ही चौदह दिन खत्म होते हैं, जैसे ही चौदह दिनों का टाइम पीरियड खत्म होता है, तब यह माना जाता है कि parliament के दोनों हाउसों ने बिल को ओरिजिनल फॉर्म में पास कर दिया। तो तीन केस यहाँ पे बनते हैं। आपने जो रिकमेंडेशंस दिए थे अगर वो मान लिए तो उस केस में ये माना जाएगा, rajyasabha ने जो रिकमेंडेशन रिकमेंडेशंस दिए थे अगर वो मान लिए तो ये माना जाएगा कि बिल को parliament के दोनों हाउसों ने मॉडिफाइड फॉर्म में पास कर दिया। आपने जो रिकमेंडेशंस दिए थे अगर उनको नहीं माना गया तब यह माना जाएगा कि बिल जो है वो ओरिजिनल फॉर्म में जैसा loksabha में आया था वैसा का वैसा parliament के दोनों हाउसों ने पास कर दिया। और अगर आपने बिल को लौटाया नहीं, चौदह दिनों से ज्यादा आपने पेंडिंग लटका के रखा, तो फिर जैसे ही चौदहवां दिन खत्म होगा वैसे ये माना जाएगा कि parliament के दोनों हाउसों ने बिल को loksabha में जैसा वो पास हुआ है ओरिजिनल फॉर्म में पास कर दिया है और उसके बाद में उसको प्रेसिडेंट के पास में साइन होने के लिए भेज दिया जाएगा। तो यहां से एक बात बहुत ज्यादा क्लियर हो जाती है कि मनी बिल के रिस्पेक्ट में loksabha के पास rajyasabha के कंपैरिजन में बहुत ओवरराइडिंग पावर्स हैं, या फिर ज्यादा शक्तियां loksabha के पास rajyasabha के कंपैरिजन में मनी बिल के रिस्पेक्ट में दी गई हैं। अब एक बार जब ये बिल प्रेसिडेंट के पास में आता है साइन होने के लिए, तो प्रेसिडेंट के पास में तीन ऑप्शन, दो ऑप्शंस होते हैं। या तो वो बिल के ऊपर साइन कर दें, या तो वो बिल को अपना एसेंट दे दें, साइन कर दें उसके ऊपर, और वो बिल जो है वो एक लॉ बन जाएगा, या फिर वो बिल के ऊपर अपना साइन ना करें, अपना एसेंट ना दें और विथहोल्ड करके रखें, उस केस में वो बिल खत्म हो जाएगा और लॉ नहीं बन पाएगा। मगर वो बिल को रिकंसिडरेशन के लिए नहीं लौटा सकते। अभी तक ऑर्डिनरी बिल के केस में क्या हो रहा था कि या तो आप साइन कर देते थे, या फिर आप अपना एसेंट विथहोल्ड कर कर रखते थे, या फिर आप बिल को लौटा देते थे रिकंसिडरेशन के लिए। मगर एक मनी बिल के केस में प्रेसिडेंट जो है रिकंसिडरेशन के लिए बिल को नहीं लौटा सकते, उनको या तो उस पर साइन करना होगा या फिर वो उसके उस पर साइन ना करें, मगर उसको रिकंसिडरेशन के लिए लौटाया नहीं जा सकता। इसका कारण यह है कि इस बिल को इंट्रोड्यूस करने के पहले प्रेसिडेंट से प्रायर परमिशन ली गई थी। अब क्योंकि प्रेसिडेंट ने पहले परमिशन दी थी, इसलिए प्रेसिडेंट अब ये नहीं कर सकते कि फिर से अब रिकंसिडरेशन के लिए बिल को लौटा देंगे। नॉर्मली होता यह है क्योंकि उन्हीं के उन्हीं के एसेंट के बाद में या उन्हीं की परमिशन के बाद में बिल को लाया गया था, इसलिए वो अपनी परमिशन दे देते हैं और वो वो इसके ऊपर साइन कर देते हैं, और इस तरीके से आपका जो बिल है वो पास हो जाता है, मनी बिल जो है वो पास हो जाता है और वो एक लॉ या फिर एक एक्ट बन जाता है।
अब हम लोग बातचीत करते हैं फाइनेंशियल बिल्स के बारे में कि फाइनेंशियल बिल्स क्या होते हैं। देखिए, वो सारे बिल्स जो फिस्कल मैटर्स के साथ में डील करते हैं। फिस्कल मैटर्स का मतलब क्या हो गया? रेवेन्यू या फिर एक्सपेंडिचर से रिलेटेड अगर मैटर्स वगैरह हैं, कहीं से अगर सरकार को कुछ कमाई हो रही है उससे रिलेटेड मैटर्स हैं, या फिर अगर कहीं पे सरकार का कुछ खर्चा हो रहा है उससे रिलेटेड मैटर्स हैं। फिस्कल मैटर से डील करने वाले जितने भी बिल्स होते हैं वो कहलाते हैं हमारे फाइनेंशियल बिल। अब फाइनेंशियल बिल को तीन तरीके से डिवाइड किया जाता है या तीन तरीके से क्लासीफाई किया जाता है। पहले होते हैं मनी बिल जो आर्टिकल एक सौ दस में आते हैं, जिसके बारे में अभी हम लोगों ने बातचीत करी। दूसरे होते हैं फाइनेंशियल बिल टाइप वन, जिसके बारे में आर्टिकल एक सौ सत्रह क्लॉज वन में बात की गई है। और उसके बाद आते हैं फाइनेंशियल बिल टाइप टू, जिसके बारे में आर्टिकल एक सौ सत्रह क्लॉज थ्री में बात की गई है। तो फाइनेंशियल बिल्स का मतलब क्या हुआ? ऐसे बिल्स जो फिस्कल मैटर्स के साथ या फिर रेवेन्यू एंड एक्सपेंडिचर के मैटर के साथ डील करते हैं वो कहलाते हैं फाइनेंशियल बिल। तीन कैटेगरीज में या तीन तरीके से क्लासीफाई किए जाते हैं, money bill, financial bill type one and financial bill type two. यहां से अपने को क्या समझ में आया कि हर मनी बिल जो है वो एक फाइनेंशियल बिल होता है, मगर हर फाइनेंशियल बिल एक मनी बिल हो ये जरूरी नहीं है। ये रीजनिंग एंड असर्शन में पूछा जा चुका है ये फैक्ट, इसलिए अपने को ये याद रखना होगा कि हर मनी बिल जो है वो फाइनेंशियल बिल का एक कह सकते हैं कि सबसेट है, मगर हर फाइनेंशियल बिल जो है वो मनी बिल हो वो जरूरी नहीं है। तो अगर आप इसको वेन डायग्राम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो वो क्या बनेगा, ये हो गया आपका फाइनेंशियल बिल और ये जो हो गया उसका एक पार्ट मनी बिल, यानी कि money bill is a subset of a financial bill, but it does not go other way round. ये एक बार रीजनिंग एंड असर्शन में पूछा जा चुका है कि आप कि हर फाइनेंशियल बिल एक मनी बिल होता है, ट्रू है या फॉल्स है। तो इसका जवाब हो जाएगा अपना हर फाइनेंशियल बिल एक मनी बिल हो ये जरूरी नहीं होता, उसकी कुछ और भी कैटेगरीज होती हैं, तो स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। तो ये हो गई तीन कैटेगरीज। मनी बिल हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, अभी financial bill type one and type two के बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। इसके अलावा एक चीज और भी होती है कि मनी बिल के ऊपर स्पीकर लिख कर देते हैं या फिर अपना सर्टिफिकेट लगाते हैं कि ये जो बिल है ये मनी बिल है, एंड अगर उन्होंने फैसला ले लिया उस रिगार्ड में कि एक सर्टेन बिल मनी बिल है या फिर एक सर्टेन बिल मनी बिल नहीं है, तो फिर वो फैसला उस रिगार्ड में फाइनल होता है, उस पर फिर उसको क्वेश्चन नहीं किया जा सकता। मगर फाइनेंशियल बिल्स के बारे में कहानी अलग है, इसके अभी हम लोग डिटेल्स में जाएंगे। तो वो आर्टिकल एक सौ सत्रह में डील किया गया है कि फाइनेंशियल बिल टाइप वन या टाइप टू क्या होता है और किस तरह से वो मनी बिल से अलग होता है, जिसके बारे में अब हम लोग बातचीत करेंगे। अब हम लोग बातचीत करेंगे फाइनेंशियल बिल टाइप वन के बारे में। फाइनेंशियल बिल टाइप वन को आर्टिकल एक सौ सत्रह और उसके क्लॉज वन में डील किया गया है। उसमें मतलब आर्टिकल एक सौ सत्रह के जो अलग अलग क्लॉजेस हैं उसमें से जो आपका सब क्लॉज वन है या फिर जो पहला क्लॉज है उसमें आपको फाइनेंशियल बिल टाइप वन या कैटेगरी वन के बारे में पता चलता है। अब फाइनेंशियल बिल टाइप वन या फिर फाइनेंशियल बिल कैटेगरी वन क्या होता है? देखिए, एक ऐसा बिल जिसमें हो सकता है आर्टिकल एक सौ दस के कुछ प्रोविजंस हो या फिर सारे के सारे प्रोविजंस में हो, मगर उसके अलावा अगर उसमें दूसरे प्रोविजंस भी डाल दिए जाते हैं तो फिर वो बिल हो जाता है आपका फाइनेंशियल बिल टाइप वन। यानी कि अगर आपके पास में एक बिल है जिसमें आर्टिकल एक सौ दस के कुछ या सारे के सारे प्रावधान हैं और उसके अलावा कुछ नहीं लिखा हुआ उसमें, तो फिर वो, या फिर उससे उसके उन प्रावधानों के अलावा कोई और बात नहीं की गई है उस बिल में, तो फिर वो बिल कहलाता है मनी बिल। मगर अगर उस बिल में आर्टिकल एक सौ दस के कुछ प्रावधान हैं या फिर आर्टिकल एक सौ दस के सारे प्रावधान हैं मगर उसके अलावा दूसरी बातें भी की गई हैं, तब फिर वो बिल हो जाता है फाइनेंशियल बिल। एग्जाम्पल के लिए अगर आप एक बिल लेकर आ गए जिसमें टैक्सेशन के बारे में बातचीत की गई है, टैक्स लगाने के बारे में या टैक्स हटाने के बारे में, बढ़ाने के बारे में या घटाने के बारे में, जो भी है आपसे टैक्सेशन के बारे में बातचीत की गई है। अब टैक्सेशन का जो मैटर है वो आर्टिकल एक सौ दस में डील किया गया है। तो अगर इस बिल में सिर्फ टैक्सेशन की बात होती, टैक्सेशन के अलावा इधर से उधर तक कोई और बात नहीं की गई होती, तब तो ये बिल हो जाता मनी बिल। मगर let's say कि इस बिल में टैक्सेशन की बात की गई है और टैक्सेशन के साथ ही साथ उसमें उन्होंने कुछ और भी बात करी है जिसके बारे में let's article एक सौ दस में कोई बातचीत नहीं की, आर्टिकल एक सौ दस में जिसके बारे में कुछ नहीं लिखा है, तो ये बिल क्या हो गया, इसमें टैक्सेशन की भी बात हो गई और उसमें कुछ और बातें भी हो गई, तो फिर अब ये बिल मनी बिल ना कहला के फाइनेंशियल बिल कहलाता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, एक ऐसा बिल जिसमें आर्टिकल एक सौ दस के कुछ या सारे के सारे प्रावधान मेंशन हो मगर इसके अलावा दूसरी बातें भी की गई हो जो या फिर दूसरे प्रावधानों के बारे में भी बातचीत की गई हो जो आर्टिकल एक सौ दस में डील नहीं किए गए, तब वो bill financial bill type one की कैटेगरी में आ जाता है। अब एक फाइनेंशियल बिल टाइप वन जो है ये दो मैटर्स में मनी बिल से सिमिलर होता है या फिर मनी बिल और इसमें सिमिलैरिटी होती है। पहला तो ये कि फाइनेंशियल बिल टाइप वन और मनी बिल दोनों के दोनों loksabha में इंट्रोड्यूस किए जा सकते हैं, rajyasabha में इंट्रोड्यूस नहीं किए जा सकते। दूसरा ये कि दोनों को इंट्रोड्यूस करने के पहले आपको प्रेसिडेंट से प्रायर परमिशन लेना पड़ती है, बिना प्रेसिडेंट की परमिशन के ना आप मनी बिल को लेकर आ सकते हो ना आप फाइनेंशियल बिल टाइप वन को ला सकते हो। तो पहला क्या हो गया, सिर्फ आप loksabha में ला सकते हैं। दूसरा ये कि प्रेसिडेंट की प्रायर परमिशन आपको लेना पड़ती है। इसके अलावा बाकी सारा जो प्रोसीजर होता है वो सेम होता है एक ऑर्डिनरी बिल के, के जैसा, यानी कि rajyasabha इस बिल को रिजेक्ट भी कर सकती है, अमेंड भी कर सकती है, छह महीनों तक के लिए लटका भी सकती है, ज्वाइंट सिटिंग भी इसके ऊपर बुलाई जा सकती है, काफी सारी चीजें हो सकती हैं। तो इन दो पॉइंट्स को अगर छोड़ दिया जाए तो इसके अलावा मनी बिल के पासिंग का जो पूरा प्रोसीजर है वो एक ऑर्डिनरी बिल से सिमिलर होता है, ऑर्डिनरी बिल के समान होता है। अब आती है बातचीत फाइनेंशियल बिल टाइप टू के बारे में। फाइनेंशियल बिल टाइप टू या कैटेगरी टू जो है ये आर्टिकल संविधान के आर्टिकल एक सौ सत्रह क्लॉज थ्री में डील किया गया है, यानी कि आर्टिकल एक सौ सत्रह में जो भी प्रोविजंस दिए गए हैं उसका जो थर्ड क्लॉज है या जो थर्ड प्रोविजन है उसमें बात की गई है फाइनेंशियल बिल टाइप टू के बारे में। फाइनेंशियल बिल टाइप टू वो बिल होता है जिसमें कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से एक्सपेंडिचर से रिलेटेड प्रावधान वगैरह होते हैं, मगर इसमें उसमें से कोई भी बात मेंशन नहीं होती जो आर्टिकल एक सौ दस में की गई है। आर्टिकल एक सौ दस में कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के बारे में कुछ बातचीत की गई है कि किसके पास में कस्टडी होनी चाहिए और अगर आपने उसमें कुछ चेंजेस वगैरह करने हैं वो सारा प्रोसीजर के बारे में बातचीत की गई है। तो आर्टिकल एक सौ दस में कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के बारे में जो भी बातें लिखी गई हैं उससे इतर उसको हटा के अगर कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के एक्सपेंडिचर से रिलेटेड कोई बिल लाया जाता है एक ऐसा बिल जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के से रिलेटेड एक्सपेंडिचर के बारे में तो बातचीत कर रहा है, मगर आर्टिकल एक सौ दस में कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के बारे में जो प्रावधान या प्रोविजंस किए गए हैं उसमें से उससे रिलेटेड कोई बातचीत नहीं कर रहा, तो ऐसा बिल जो है फाइनेंशियल बिल टाइप टू की कैटेगरी में रखा जाता है। अब बाकी सिर्फ इतनी इसकी डेफिनेशन में जो एक ये पर्टिकुलर पॉइंट है, इसके अलावा इस बिल को एक ऑर्डिनरी बिल की तरह ट्रीट किया जाता है। इसको parliament के दोनों में से किसी भी हाउस में इंट्रोड्यूस किया जा सकता है, इसको कोई मिनिस्टर भी इंट्रोड्यूस कर सकता है, इसको कोई प्राइवेट मेंबर भी ला सकता है, और इसको इंट्रोड्यूस करने के लिए प्रेसिडेंट की प्रायर परमिशन की जरूरत भी आपको नहीं पड़ती है। बस इस बिल के साथ में एक खास बात यह है कि अगर इस बिल को इंट्रोड्यूस कर लिया गया है, डिबेट और डिस्कशन इसके ऊपर पूरा हो चुका है, तो अब इस बिल को पास करना है या नहीं करना है, इसके ऊपर जो फाइनल वोटिंग होगी वो प्रेसिडेंट ने जब आपको रिकमेंड किया है उसके बाद ही आप कर सकते हो। यानी कि प्रेसिडेंट ये बोलेगा कि इस बिल के ऊपर फाइनल वोटिंग की जाए, सिर्फ तभी आप फाइनेंशियल बिल टाइप टू के ऊपर वोटिंग कर सकते हैं या कंसिडरेशन कर सकते हैं, नहीं तो उसके ऊपर कोई वोटिंग वगैरह या कंसिडरेशन नहीं हो सकता। बाकी इसके साथ में कोई और स्पेशल प्रोविजंस नहीं जुड़े हुए हैं। बाकी ये जो बिल है ये एक ऑर्डिनरी बिल की तरह ट्रीट किया जाता है। So with this we come to the end of this lecture. इस लेक्चर में हम लोगों ने दो स्पेसिफिक कैटेगरीज जो हैं बिल्स के बारे में, money bill and financial bill, इनको पढ़कर खत्म किया। तो जो चार कैटेगरीज हैं, ordinary bill, money bill, financial bill and constitutional amendment bills, उसमें से तीन कैटेगरीज हम लोगों ने पढ़ ली हैं। ऑर्डिनरी बिल हमने इसके पहले वाले लेक्चर में कवर कर लिया था एंड इस लेक्चर में हम लोगों ने money bill and financial bill के बारे में बातचीत कर ली है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल्स के बारे में बातचीत करेंगे एंड ज्वाइंट सिटिंग के बारे में बातचीत करेंगे। So by that moment of time I wish you all the chaps a very good luck whosoever are in the phase of preparation. Exam की डेट्स आ चुकी हैं, तो अब आप लोग अपनी तरफ से एफर्ट डबल कर दीजिए। Keep preparing, keep working hard and may God bless you all. जय हिंद, thank you.